हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग स्वागत है आप सभी लोगों का सभी के अपने चैनल सपोर्टिंग आप फार्मेसी में बहुत ही छोटा चेप्टर है, इसको आसान तरीके से पढ़के, आज हम लोग यूनिट सरी क्या कर देंगे, टोटल और टोटल कम्प्लेट कर देंगे, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले, अगर आप लोग चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर बैल आइकन नहीं दबाए हैं, तो दबा लेजी जिसे हमारी नए-ने वीडियो इसको नोटिफिकेशन, आपको सीधा और सीधा होंपेज पे ही मिल जाए, कहीं पे खोजने की जरूरत ना पड़े, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, बिना देर की वे जानते हैं, प् हम लोग जानेंगे, फिर स्क्राइब्ड मेडिकेशन, आडर का मतलब क्या होता है, अब आप लोग यहें पे समझेए, पी यम ओ, इसको साइट वर्ड में बोला जाता है, पी यम ओ, अब पी यम ओ का फुल फॉर्म क्या होता है, फिर स्क्राइब्ड मेडिकेशन, आडर, अ जिसे माली जी यहाँ पर कोई डाक्टर है ठीक अब डाक्टर के पास जब कोई पेसेंट आता है अपनी बिमारियों के बारे में सब कुछ बताते हैं तो एक परची लेकर के आते हैं पेसेंट ठीक अब परची लेकर के आते हैं डाक्टर को देते हैं और अपनी बिमारियों के बारें बताते हैं तो वो परची पर वो दवा को लिखते हैं उसी लिष्ट के आडर को जो चीज यहां पर बिमारी बताते हैं सब कुछ वो क्या करते हैं इस परची में लिखते हैं और उसी लिष्ट के आडर को हम लोग क्या कहते हैं दोस्तो prescribed medication order आयोप आप लोग ये concept समझ में आ गया होगा कि जब patient जाता है डाक्टर के पास तो डाक्टर उनके बिमारियों के बारे में सब कुछ चीज परची पर लिखते हैं उसी परची के list को उसी परची जो वही list होता है आडर होता है उसी आडर को हम लोग क्या काते हैं prescribed medication order अब इसमें किसे कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए चलिए क्या लिखना है वो जानते हैं prescribed medication order इस रिटेंड डारेक्शन इसका मतलब क्या होता है हाथों से लिखे हुए डारेक्शन में prescribed medication का आडर एक होता है जिसका अब यहाँ पर बात करते हैं इसका मतलब क्या होता है जिसका पहला मतलब होता है कि जिसे फर्मासिस्ट पढ़की अच्छे तरीके से communicate करना मतलब समझाना पेसेंट को उसके treatment की बारे हम सब कुछ जानकारी देना की मतलब इसका इलाज कैसे होगा आयोप इतना बात आप लोग को समझ में आ गया होगा और दवा लिखा जी हो गया होता है जिसका आडर का लिष्ट होता एक परची होता है उस पे सब कोई ड़ा लिखे गए हैं ठीक लिख के दे दिया है अब फर्मासिस्ट पढ़के पढ़के उन सबी दवाईयों को निकालते हैं और निकाल के क्या करते हैं उस पेसेंट को देते हैं और उस पेसेंट को समझाते हैं कि मतलब ये दवा को कब खाना है और कब नहीं खाना है सब कुछ के बारे में टूटल डिटेल समझाते हैं medication order में कुछ following need मतलब कुछ आवसेक्ता है होती है इसमें कुछ point होती है जैसी कि सबसे पहला होता है patient का नाम क्या होता है medication का नाम क्या होता है medicine का नाम क्या होता है जो दवा है उसका strength क्या है medicine का doge क्या है doge is farm क्या है time या फिर frequency of administration क्या होता है route of administration क्या है quantity to defense क्या है prescribe name and signature भी किया जाता है ठीक तो ये सब कुछ चीजे होती है medication order के जो कि यहाँ पे 60 word में लिखे गए है इसको लिखना चाते हैं तो वीडियो को रोक करके लिख सकते हैं नोट्स में प्रोवाइड कर दूँगा supporting आप पर में से के program group में वहाँ पे आप लोग जोईन हो करके क्या कर लेजिएगा इसको लिख लेजिएगा पेडियक को लेगर करके इसमें कुछ छोटे छोटे आओ topic हैं उसको लिखना चाते हैं लिख सकते हैं interpretation आप prescription ठीक तो ये ज़्यादा important नहीं है हमें बात करना है communication skill के बारे में लेकिन ये आप लोग को समझ में आ गया होगा जो की बहुत important था prescribed medication order का मतलब क्या होता है चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इसको अगर लिखना चाते हैं समझना चाते हैं तो वीडियो को रोक करके इसे आप लोग थोड़ा बहुत पढ़ सकते हैं कि legal requirement क्या होते हैं ये सब आप लोग previous lecture में जानकारे मिल गया है कि legal requirement क्या होता है इस chapter का जो very very most important topic है ये दो ही है सबसे पहला जो है वो है prescribed medication order और दूसरा है communication skill अब communication skill का मतलब होता है माल लीजे कोई doctor से ही बात करते हैं ठीक माल लीजे यहाँ पर कोई doctor है और यहाँ पर कोई patient आया अब patient आया अपने बिमारी को बता रहा है अपने language में मतलब इसको भोचपूरी आ रहा है या फिर इसको हिंदी आ रहा है ठीक यह अपनी बिमारी को बता रहा है और डाक्टर यहाँ पे लिख देने दवा को और थोड़ा बहुत अगर समझाने की कोसिस कर रहे हैं तो अगर इसको इंगलिस में बात करके समझा रहे हैं या पर दूसरे लैंग्वेज में समझा रहे हैं और पेसेंट कुछ समझ नहीं पा तो ये क्या होती हैं? कुछ दिक्कते होती है. उस पेसेंट जिस तरीके से समझ रहा है उसी तरीके से उसी लेंग्विज में उसको सब चीज बताना चाहिए जिसे पेसेंट को अच्छे तरीके समझ में आ जाए कि उसकी बिमारी कब किस तरीके से ठीक होगा आपकी बातों को सब को समझ में आना चाहिए कि आप क्या कहना चाहा रहे हैं और लोगों को सब कुछ अच्छे से आपको बातों को समज जा है जैसे हम यहां पे आप लोग को बता रहे हैं तो हमारे बातों को आप पकड़ रहें की नहीं, सही से समझ रहें की नहीं, वही चीज में improvement लाना चाहिए और वही चीज हमारा होता है Communication Skills, simply मतलब यहाँ पे होता है Information in easy way to understand with the patient and family member उस तरीके से उनको आप लोग information दीजिए जिसे patient को भी सब कुछ समझ में आ जाए और उनको जो family member रहते हैं उन्हें भी समझ में आ जाए या फिर nurse हो गएं, pharmacist हो गएं, other healthcare provider आपके department में हैं और आप उन सभी लोगों को कुछ बता रहे हैं, तो उन्हें अच्छी तरीके से समझ में आना चाहिए यही हमारा होता है, communication skills, इसमें कुछ point दिए गए हैं इसको पर लेना आपको समझ में आ जाएगा, कोई doubt हो, तो comment box में जरूर बताएगा तो चली दोस्तों, आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा, कि communication skill क्या होता है और medication order क्या होता है, prescribed medication order क्या होता है simply prescribed medication order का मतलब होता है, डाक्टर जो दवा को लिखते हैं, एक list में उसी list को हम लोग काते हैं, prescribed medication order जिसे फर्मासिस्ट लेते हैं, पढ़ते हैं, और उन सभी दवाओं को देते हैं, patient को और उन सभी के बारे में उनको समझाते हैं, कि कब खाना है, किस तरीके से खाना है, कितने quantity में खाना है कब तक खाना है कब तक नहीं खाना है जब तक आपकी बिमारी ठीक नहीं हो जाता है वो सब चीजों को समझाया जाता है किसको पेसेंट को आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा ये चेप्टर अगर समझ में आ गया हो